स्टूडेंट्स, POULTRY साइंस की क्विज हम ले रहे हैं। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस POULTRY साइंस के हम डिस्कस कर रहे हैं। मुर्गी का शारीरिक तापमान, बॉडी टेम्परेचर कितना होता है? तो मुर्गी का टेम्परेचर यदि फ़ारेनहाइट में पूछे तो 106.5 आपको आंसर में देना है, और अगर सेंटीग्रेड में पूछे तो सेंटीग्रेड में आपको आंसर देना है 41.7 डिग्री सेंटीग्रेड। यानी अगर फ़ारेनहाइट में पूछे तो 106.5 या फिर कभी-कभी 107 डिग्री फ़ारेनहाइट भी लिख देता है, और सेंटीग्रेड में 41 या कभी-कभी 42 यानी 42 डिग्री सेंटीग्रेड भी लिख देता है। तो ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मुर्गी एक छोटा पक्षी है, बर्ड है, और मेटाबॉलिक रेट ज़्यादा होने के कारण टेम्परेचर अधिक होता है। शरीर का साइज जितना छोटा होता है, तापमान और श्वसन दर उतनी ही अधिक होती है और हार्ट बीट भी ज़्यादा होती है। कारण यह है उपापचय दर या मेटाबॉलिक रेट छोटे या हाँ, कम बॉडी वेट या कम सरफेस एरिया वाले जीव की ज़्यादा होती है। नेक्स्ट है मुर्गी के अंडे की इंक्यूबेशन पीरियड पूछ रहा है ये, यानी उष्मायन अवधि। तो इसमें ऑप्शन में से 21 डेज आंसर रहेगा। सिंपल क्वेश्चन है, 21 दिन होता है इंक्यूबेशन पीरियड। नेक्स्ट है आई वर्म ऑफ POULTRY किसे कहा जाता है? आई वर्म ऑफ POULTRY कहा जाता है ऑक्सीस्पूरिया मानसोनी। इसकी जो पूरा नाम होता है ऑक्सीस्पूरिया मानसोनी। ये होता है POULTRY का आई वर्म। मानसोन नामक एक साइंटिस्ट ने इसकी खोज की थी। इसके अलावा आई वर्म ऑफ कैटल हमसे पूछे तो इसको हम बोलते हैं थैलेजिया को आई वर्म ऑफ कैटल, थैलेजिया। तो आंसर ये वाला हो गया। सेकंड, मोरेक्जिला बोविस, ये एक बैक्टीरिया होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गियों में अंडा उत्पादन, पंखों की वृद्धि किसका उदाहरण है? Means egg production and feather growth. तो इसमें ऑप्शन है सेक्स लिमिटेड यानी लिंग सीमित लक्षण, सेक्स लिंक्ड इन मीन्स लिंग सहलग्न लक्षण। तो क्रम से इस ये पूछ रहा है क्रम से, तो इसमें ये आंसर आ जाएगा अंडा उत्पादन तो सेक्स लिमिटेड है और पंखों की जो वृद्धि है सेक्स लिंक्ड है। देखिए कुछ लक्षण कुछ विशेष लिंग द्वारा ही उत्पा दिखाए जाते हैं, प्रदर्शित किए जाते हैं, जैसे दुग्ध का उत्पादन। तो दुग्ध का उत्पादन एक लिंग सीमित या सीमन का प्रोडक्शन, ये भी एक लिंग सीमित लक्षण हो गया। इसी तरह से अंडा उत्पादन मुर्गी में फीमेल के द्वारा ही किया जाता है, तो ये भी एक सेक्स लिमिटेड हो गया। और फीदर वाला जो लक्षण है वो सेक्स लिंक्ड या लिंग संलग्न होता ही है। नेक्स्ट है सेटर और हेचर मुर्गी के अंडों के उष्मायन की समयावधि के बारे में। तो इसमें आंसर आएगा सेटर में 18 और हेचर में तीन दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुर्गी में डी बीकिंग, डी बीकिंग का मतलब होता है चोंच काटना। डी बीकिंग, बीक का मतलब होता है चोंच। की एज क्या होती है? तो सबसे प्रॉपर जो एज होती है शुरू शुरू के दिन, यानी फर्स्ट डे। बाकी इसमें भी काफ़ी वेरिएशन आता है। ये ज़्यादातर जो कमर्शियल जो फार्म्स होते हैं उन पर एक दिन में ही ठीक रहता है। गम्बोरो डिजीज का अन्य नाम नहीं है, तो गम्बोरो डिजीज आपको पता है आईबीडी को ही बोलते हैं, infectious bursal disease, infectious bursal disease. तो यहाँ पर ये ऑप्शन में है आईबीडी और इन्फेक्शियल बर्साइटिस है, यानी बर्सा ऑफ फैब्रिसी जो मुर्गी का टिश्यू होता है, लिम्फोइड टिश्यू, उसमें इन्फेक्शन हो जाता है, और इन्फेक्शियस एवियन नेफ्रोसिस। तो ये तीनों बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर ये फाउल पैरालिसिस जो है ये किसका अन्य नाम है? फाउल पैरालिसिस या जिसे रेंज पैरालिसिस भी बोलते हैं, रेंज पैरालिसिस, या फिर जिस रोग में मुर्गी स्पोर्ट्समैन जैसी दिखाई देती है, स्पोर्टमैन पोस्चर, इस तरह से उसके पंख हो जाते हैं इस तरह से, तो वो रोग है मरेक्स डिजीज। तो यहाँ पर ये वाला आंसर हो गया, ये नाम नहीं है फाउल पैरालिसिस, बाकी ये तीनों नाम आईबीडी के ही हैं, इन्फेक्शियस बर्सल डिजीज यानी जिसको गम्बोरो डिजीज भी बोलते हैं। तो फाउल पैरालिसिस अलग है, ये मरेक्स डिजीज का नाम है, मेरेक्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गी की आवासीय प्रणाली के संदर्भ में क्या गलत है? तो देखिए, मुर्गी फार्म की दिशा पूर्व से पश्चिम होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है, ईस्ट टू वेस्ट होती है। बैटरी केज में प्रति पक्षी जगह जो पॉइंट सेवन फाइव वर्ग फीट होती है, यानी पौना वर्ग फीट होती है बैटरी केज में, ये भी ठीक है। ब्रूडिंग यूनिट में 250 चूजे होते हैं, ये भी सही है बात। ब्रूडिंग के प्रथम सप्ताह में ब्रूडर का तापमान 60 डिग्री फ़ारेनहाइट, ये गलत है यहाँ पर, ये तो बहुत कम रह गया, 95 डिग्री फ़ारेनहाइट टेम्परेचर रखा जाता है और धीरे-धीरे इसे कम कर दिया जाता है, शुरू-शुरू में ज़्यादा रखा जाता है। तो ब्रूडिंग के फर्स्ट वीक में 95 रखते हैं, तो आंसर क्या हो गया, डी। नेक्स्ट है एपोर्निटिक्स। एपोर्निटिक्स का अर्थ क्या है? एपो, एपो मीन्स एपिडेमियोलॉजी से है, ऑर्नी, ऑर्नी मीन्स ऑर्निथोलॉजी से है, ऑर्निथोलॉजी मीन्स पक्षियों का अध्ययन। तो एपिऑर्निटिक्स का अर्थ क्या है? पक्षियों के निवास स्थान, ये भी नहीं है। पक्षियों के खाने के उपकरण, ये भी नहीं है। पक्षी वर्ग में किसी रोग का प्रसार, देखिए इसमें एपिडेमियोलॉजी और ऑर्निथोलॉजी दोनों छुपा हुआ है, यानी किसी रोग का प्रसार होना, इसका जो अध्ययन किया जाता है वो किया जाता है एपोर्निटिक्स में। तो आंसर हो गया सी, एपिऑर्निटिक्स, यानी ऑर्निथो वर्ड आता है बर्ड्स के लिए और एपिडेमियोलॉजी उसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाकी कैंपबेल किसकी नस्ल है? देखिए खाकी कैंपबेल और इंडियन रनर, इंडियन रनर और खाकी कैंपबेल, ये दोनों जो है बतख की नस्ल है। तो यहाँ पर दिए गए पक्षियों में इसमें एक क्वेश्चन और बन सकता है, इन दिए गए पक्षियों में से कौन से POULTRY में आते हैं या कौन से POULTRY में नहीं आते हैं। तो देखिए मुर्गी और बतख ये दोनों POULTRY में आते हैं, कबूतर और तोता ये POULTRY में नहीं आते। ज़्यादातर जो पिजन का डोमेस्टिकेशन इतना नहीं किया जाता एग प्रोडक्शन और मीट के लिए, और तोता भी इस पर्पज से नहीं किया जाता। यानी POULTRY की परिभाषा है वे पक्षी जिनको मानव द्वारा आर्थिक लाभ हेतु पाला जाता है। Thank you.